हम बात कर रहे हैं सरल आवर्द गती से संबंदित वक्र ग्राफ्स रेलेटेट टू सरल आवर्द गती सिम्पल हार्मोनिक मोशन राइट अब सुनो ज़रा बात को कड की इस्तिती का समय के रूप में फलन क्या था उमेगा टी प्लस फाइब इदि कड पर मीन पोजिशattack हो सर रलावर्द गती करने वाला कंड माद इस्तिए पर है या और धनात्मक चरम पोजिटिव एक्स्रीम पोजिशन की त्रफ गतिशिलियो तो क्या हो जाएगा कल आवर्म्य गतिए जीरो प्रार्म प्रारम भी कला जीर होगे तो समीगन क्या हो जाएगी? X equals to A sin of omega t आया ना? तो कंड के V के समीगन क्या होगे? V equals to A omega cos omega t और तुरण की समीगन क्या हो जाएगी? माइनस का A omega square sin omega t तो सबसे पहला जो मैं ग्राफ प्लॉट कर रहा हूँ वो ग्राफ किस-किस के वीच में प्लॉट करने हैं वो ग्राफ प्लॉट करने है मेरको कंड की इस्तिती एवम समे के मध्य और कंड के वीग का समे के और कंड के तुरण का समे के t बराबर 0 पर यह रिखा किसके लिए बताई गई है? जब समे 0 है उदर जाएंगे तो समे बढ़ेगा यह रिखा बताईगी है t equals to capital T by 4 के लिए यह रिखा t equals to capital T by 2 के लिए यह रिखा t equals to 3 T by 4 के लिए और यह रिखा t equals to capital T के लिए राइट? यह ग्राफ पनाएंगे हम लोग है ला? तो उससे पहले हम यह पर कुछ time के साथ साथ सबकी values के स्थरे से change के लिए table बना रहा हूँ सबसे पहले time फिर omega T की value के लिए फिर sin omega T फिर cos omega T और फिर x equals to a sin omega T कन की इस्तिती के लिए फिर V के लिए V equals to a omega cos omega T के लिए graph values और लास्ट में a equals to minus a omega square sin omega T के लिए राइट? ओके T equals to 0 पे omega T की value भी 0 omega T की value 0 तो sin omega T यानि sin 0 यानि के 0 cos omega T यानि की cos 0 यानि के 1 जब sin omega T की value 0 यानि के लिए तो यहाँ पे टन की स्थिती कितने हो जाएगी? 0 जब cos omega T की value कितने हो जाएगी? 1 एक कैसी value तो यानि की अधिकतम value अधिकतम मान और cos omega T यानि की अधिकतम में तो वेग भी क्या हो जाएगा? अधिकतम कितना? A omega क्योंकि cos omega T के बान कितना है? 1 और त्वारण कितना हो जाएगा? 0 आगे चलिए at as time increases जैसे जैसे समय बढ़ेगा time कहां से कहा तक increase करने? T equals to 0 से T equals to capital T by 4 पर फिक जी जड़ा समझो पहले पहले बात तो यह करें कि T equals to capital T by 4 पर omega T की value कितना है? omega T की value क्या लिखते हो? 2 pi by capital T और time क्या लिखने वाले हो? T by 4 T से T कैंसल होगा 2 से कैंसल होगा 4 तो omega T कितना आजाएगा? pi by 2 तो जब T की value 0 से T by 4 तक increase होगी तो omega T की value क्या होगी? 0 से pi by 2 तक increase होगी यानिकि 90 degree तक और ये अगर 90 degree तक increase होगा तो sin omega T तो क्या होगा? increase होगा क्यों? theta बढ़ने पर sin की value increase होती है अपर cos omega T की value क्या होगी? decrease होगी बढ़ेगा बुलो बात सही है अगली बात करें at T equals to capital T by 4 T by 4 पे omega T की value pi by 2 sin pi by 2 sin pi by 2 sin 90 sin 90 यनिके 1 cos omega T यनिके cos pi by 2 cos 90 cos 90 यनिके 0 तो कर गा होगी गया धनात्मक्चर में सिदी B plus A कन का वे cos omega T का है 0 तो कन का वेग हो जाएगा 0 और तौरण कितना हो जाएगा minus का A omega square पर तौरण का परिमान क्या रहेगा maximum यनिके A omega square यह सरो minus sin तो वैसे भी क्या बतना है सिर्फ दिशा को का किया जाओ at T equals to T by 2 T equals to T by 2 पर omega T equals to 2 pi by T into T by 2 समय कमान T by 2 cancel हो गए तो omega T की वैल्यू pi omega T की वैल्यू pi pi मतलब 1 T sin 1 T की वैल्यू 0 cos 1 T की वैल्यू minus 1 तो कण की स्थिदी X equals to 0 vague vague का मान minus का A omega की cos omega T का मान minus 1 परंतू vague का जो परीमान लिखेंगे वो क्या लिखेंगे plus का A omega और वो कैसा हो गया अधिक्तम vague का परीमान अधिक्तम और त्वरण भी क्या हो जाएगा 0 yes or no क्यों भाई साब समझ में आरी की ने आरी जोर से आरी की ने आरी बहुत बड़ी है जोर से समझ में आरी है okay at T equals to 3 T by 4 बार बार थोड़ी बताएंगे आप क्या देख रहे हैं जब समय T by 4 increase होता है तो कला omega T की value pi by 2 से increase होती है देखो फिर से समय T by 4 increase हुआ omega T की value pi by 2 से increase हुई तो यहाप में pi by 2 करके देख लो omega की value 2 pi by T समय T by 4 तो यह 3 pi by 2 है solve करके देखो अच्छा जी 3 pi by 2 यानि की 270 sin 3 pi by 2 यानि की sin 270 की value होती है minus 1 cos 270 की value होती है 0 कड की स्थितिया जाएगी x equals to minus a यानि की कड पहुँच गया minus द्रिनात्मक चरमिस्थिदी पर और वेक का मान हो गया 0 परंदू त्वरण हो गया plus का A omega square त्वरण का परिमान अभी में कैसा है अधिक तब हाँ याना और last at T equals to capital T omega T की value 2 pi 2 pi यानि के 360 sin 360 sin 2 pi 0 360 पर वही मान होता है जो 0 पर होते cos omega T यानि के cos 2 pi यानि के cos 360 यानि के वह अपसे 1 तो X की value फिर से plus A sorry X की value फिर से 0 कन का वेक फिर से अधिक्तम कितना A omega और तरण फिर से 0 अब हमे का करने है ये graph बनाने है किस की साहता से बनाने है इस table की साहता से बनाने है T equals to 0 पे कन की स्थिती 0 0 T by 4 पे कन की स्थिती प्लस A तो T by 4 पे कन की स्थिती प्लस A होगी और बीच में एमान लगातार समय बढ़ने के साथ साथ कन की स्थिती भी बढ़ रही थी विस्थापन भी बढ़ रहा था और definitely साइन का graph है तो डैरेटी बन जाएगा तो साइन ओमेगा टी अब हम बात करते हैं वेग का graph समय के साथ टी कुस्तु जीरो पे कन का वेग अधिक्तम था कितना था ए उमेगा आपने यहाँ पे लिखा ए उमेगा जब समय बढ़ा तो कन का वेग घटा और टी बाई फूर पे घटकर कितना हो गया जीरो तो वेग का मान लगातार घटते हुए क्या हो गया जीरो पिर जैसे समय और बढ़ाव टी बाई टू वहा तो कन का वेग मानju से उमेगा कन का वीग रिनातबक में बढ़ा और कहा तक पहुँचिया मानईस ए उमेगा तक फिर ठ्री टी बाई फोर पर वेग फिर से शून्य और टी पे फिर से maximum वेग वेग कितना हो गया maximum कितना हो गया ए ओमेगा yes or no ओके और last graph किस किस के बीच में चलने दो कन का तुरण और समय के बीच में t को से 0 पे तुरण 0 समय बढ़ने के साथ साथ तुरण का रिणात उकमान बढ़ रहा था और t by 4 पे तुरण माइनस का यूमेगा स्क्वेर t को सु 0 पे तुरण 0 फिर रिणात्मक मान बढ़ा t by 4 पे तुरण क्या हो गया अधिक्तम कितना रिणात्मक में अधिक्तम माइनस का यूमेगा स्क्वेर फिर तुरण घटकर 0 फिर तुरण का मान प्लस Q मिगा स्क्वाइर और फिर 0 बलीब आज समको क्लियर है क्या येस अब अपने को यहाँ पर इन ग्राफ से सम्मधित क्या निकालने कुछ कंक्लूजन्स की बात करनी है यानि की निश्कर्श इन ग्राफ से क्या पहली बात जबकर मादिसी से गुजरता है कबकस गुजरता है देखो X eqrar 0 x eqrar 0 x eqrar 0 T eqrar 0 पे T eqrar 2 पर और T पर तो at T eqrar 0 T ay 2 and capital T पर कंकी सिती क्या थी 0 यानि कि मादिसी से कंड गुजर रा था तब वेग का क्या अलम था कण की वेग की कैस्तिती दी कण जब माद दिसली भी था तो वेग अधिक्तम था कण जब वापस से माद दिसली भी था तो कण के वेग का मान रिनात्मक में अधिक्तम था और कण जब वापस माद दिसली भी था तो कण का वेग फिर से अधिक्तम था तो यानिके वेग का मान क्या था प्लस माइनस ए ओमेगा और वेग का परिमान की बात करो तो क्या लिखेंगे ए ओमेगा और ये परिमान कैसा है अधिक्तम यानिके कण की चाल कैसी होती है अधिक्तम होती है जब कभी कण सरल आवर्द गती कर रहा कण जब कभी माध्य इस्ति तो कड़ की चाल अधिक्तम होगी क्यों होगी करने अपनी धरात्म चरम से चला जब धरात्म चरम पे है तो विस्थापन उस तरफ और बल इस तरफ इस तरफ इस तरफ बल लग रहा है तो बल इस तरफ लगातार आते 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 वेग बढ़ेगा और माद इसने पर वी क्यों जाएगा अधीक तब क्यों कि यहां से इसे ही क्रॉस कर जाएगा तो विश्थापन उदर अरभल विपरीट मंदी तो चुरू जाएगा तो यहां पे वी क्या Geowee अधीकतु यह से और घजिए लेचने के बारी में बाद करें तो second case जब कण धनात्म गया रिनात्म चरम स्थिती परो यानि कि x equals to plus या minus e ऐसा कब-कब होता है कण धनात्म चरम पे था t by 4 पे कण रिनात्म चरम पे था 3 t by 4 पे t equals to t by 4 and t equals to 3 t by 4 पे yes तब-तब कण का वेग कण का वेग जब धनात्म चरम पे था तो वेग शूनी था जब रिनात्म चरम पे था तब भी वेग शूनी था दोनु उस्तिति में वेग कर रहेगा 0 और कण का त्वरण जब धनात्म चरम पे कण था तो कण का त्वरण अधिक्तम रिनात्म चरम पे था इमान कैसा रहेगा अधिक्तम और कितना ए ओमेगा स्क्वाइर येस और लो ओके कण की गतिज उर्जा और समय की मद्धिग ग्राफ मनना है कानेटी गेनरजी क्या लिगूगे हाफ के ए स्क्वाइर कॉस्वाइर ओमेगा टी क्योंकि फाइ तो आपने जीरो मना है क्योंकि टी बराबर जीरो पर एक्सिकोस्टू जीरो है ये दो बात की दिए अपने ग्राफ बनाने के लिए तो एक तरफ में लेने वाला हूँ गतिज उर्जा दूसी तरफ लेने वाला हूँ समय परंतु अब ग्राफ थोड़ा सा अलग है पिछली बार अभी जो इस्तिती वेग और तुरण के जो ग्राफ बनाया थे उसमें साइन जैसे है कौसे से बनने थे गल्ए पर अब यहां पर स्कॉयर है तो ग्राफ साइन जैसे है कौसे से पने यह कोई जरूरी नहीं है दूसरी बात इधर वेग इधर समय ये ग्राफ ऐसा बना था क्या येस इस केस में आपका वेग रिनात्मक भी होता था पर वेग रिनात्मक भी हो तो तो धनात्मक रहेगी कॉस ओमेगा टी का मान रिनात्मक भी होगा तो यहां कॉस स्क्वाइर का कॉस का स्क्वाइर है स्क्वाइर है तो वैली उसका वापके हो जाएगी वापस से धनात्मक भी तीसरी बात जैसे जैसे समय बढ़ेगा वैसे वैसे ओमेगा टी का मान बढ़ेगा बट कॉस ओमेगा टी का मान घटेगा इसलिए कॉस स्क्वाइर ओमेगा टी का मान भी घटेगा और कॉस स्क्वाइर ओमेगा टी का मान घटेगा तो गतिज उर्जा भी घटेगी और गद्दिरुजा घटेगी तो आप graph ऐसा बनाएंगे घटते वे या ऐसा बनाएंगे ये कैसे decide हो तो ये decide करने के लिए मुझे क्या चाहिए है आपर slope of curve क्या चाहिए है वक्र का ढाल राइट गद्दिरुजा इधर क्या ले रहे हैं समय समय बढ़ेगा तो गद्दिरुजा का मान परिवर्दी दोगा और इस वक्र का ढाल कैसे लेखेंगे वक्र का ढाल लिखा जाएगा d ke upon dt क्या लिखते हैं किसी भी graph का slope d y by dx d y by dx y की जाएगे कोन है kinetic energy d ke upon dt लिखा जाएगा हाए रहा तो पहले स्लूप निकालते हैं क्या लिखेंगे d ke upon dt d upon dt equals to half k a square cos square omega t half constant k constant a square constant cos square omega t का आउख कलगा 2 oh oh देखना जी चलो लिख देता हूँ d upon dt of cos omega t का whole square cos omega t को आपने minimum में t माना यह हो जाएगा t square t square का alkaline क्या लिखते हैं half k a square 2t यानि कि 2 cos omega t और जिसको minimum में t माना था उसका फिर से alkaline तो cos का alkaline क्या हो था माइनस का sin of omega t into omega है मैं राइट तो क्या लिखेंगे d k e upon dt equals to minus का 1 by 2 k a square omega into into 2 sin omega t cos omega t 2 sin a cos a sin 2 a यानि कि यानि कि d k e upon dt की जो आपके पास value आ रही है वो क्या रही है माइनस में 1 बटा 2 k e square omega 2 sin 2 omega t time बढ़ेगा तो 2 omega t भी बढ़ेगा और 2 omega t बढ़ेगा तो sin 2 omega t की value भी बढ़ेगी और sin 2 omega t की value बढ़ेगी तो slope of gar यानि कि d k e upon dt बढ़ेगा बट slope कैसा होगा negative होगा देखो minus sign है तो इन दोनों graph में slope तो negative है समझ में आ रहा है परन्तु इस वाले graph में देखो यहाँ पे इस परशेखा कीचो यह इस परशेखा यहाँ पे इस परशेखा कीचो यह इस परशेखा बताओ किसका ढ़ाल ज़्यादा है इसका ढ़ाल कम है इसका ढ़ाल ज़्यादा है और हमें कैसा चाहिए जिसमें समय बढ़ने पर धाल बढ़कर प्राप्त हो तो कौनसा ग्राफ बनाएंगे ये वाला बनाएंगे ये वाला नहीं बनाएंगे बोलो हाया ना येस सुरो जरा इधर काइनेटिक एनरजी इधर टाइम टी इकोस टू जीरो पर ओमेगा टी की वैल्यू जीरो ओमेगा टी की वैल्यू जीरो तो कौस जीरो की वैल्यू वन वन का स्क्वाइर भी वन तो काइनेटिक एनरजी क्या हो जाएगी T equals to 0 पर kinetic energy maximum होगी कितनी होगी half के square जैसे जैसे time बढ़ेगा T equals to T by 4 पर capital T by 4 पर omega T की value pi by 2 pi by 2 एने 90 cos 90 0 cos square 90 भी 0 तो kinetic energy भी क्या हो गई? 0 गद्धी जुटा लगातार गटते वे शून्य हो गई अब T equals to capital T by 2 पर time बढ़ेगा time बढ़ेगा तो omega T कमान और बढ़ेगा और T by 2 पर कितना हो जाएगा? cos pi cos 100 C minus 1 minus 1 का whole square plus 1 तो गद्धी जुटा फिर से क्या हो गई? plus में maximum फिर 3 T by 4 पर 0 और फिर T equals to capital T पर फिर से maximum बोली बात सही कि नहीं है? right तो इस तरह का आपका ग्राफ बनेगा किसका? गतिट उड़ जागा clear है? अब क्या बनाना है? कण की इस्तितिज उर्जा और समय के मध्वक्र इस्तितिज उर्जा का ग्राफ स्वरी फॉर्मुला हाफ के A स्क्वाइर साइन स्क्वाइर ओमेगा टी क्योंकि प्रारभी कला को तो आपने फाई को तो 0 मान लिया था इसमें भी साइन का स्क्वाइर है तो हमें पहले स्लोप चेक करना पड़ेगा तो स्लोप अफद करो यहां ग्राफ किस-किस के बीच भी मनाओगे कण की इस्तितिज उर्जा और समय के मध्व तो स्लोप क्या होगा डी यू अपॉन डी टी स्लोप बराबर डी यू अपॉन डी टी हाफ कॉंस्टेंट के कॉंस्टेंट ए स्क्वाइर कॉंस्टेंट आउकलन किया किसका साइन ओमेगा टी का होल स्क्वाइर है ना जब इसका होल स्क्वाइर करोगे तो क्या आएगा डी यू अपॉन डी टी इकलिस टू हाफ सेम के ए स्क्वाइर सेम sin omega t को आपने माना मनीमन में t तो ये t square t square का oculent 2t यानि कि 2 sin omega t जिसको मनीमन में t माना था उसका oculent यानि कि sin omega t का oculent cos omega t और इसका गुना कौन omega तो बात में omega से गुना तो du upon dt is half ka square omega ये वाला omega लिख दिया 2 sin a को से sin 2 omega t number 1 slope यानि कि do upon dt positive है तो जो भी graph बनेगा उसका धाल धनात बगड़ेगा number 2 time बढ़ने पर slope की value भी बढ़ेगी time बढ़ेगा तो 2 omega t बढ़ेगा 2 omega t बढ़ेगा तो sin 2 omega t की value बढ़ेगी sin 2 omega t की value बढ़ेगी मतलब वक्र का धाल भी बढ़ेगा जरा अब ये फिर से देखो धिर confusion कि sir graph ये बनाओ कि ये बनाओ अब आप इस परशेगा चाहे इस पर खीचो हो चाहे इस पर खीचो दोनों के वक्र के धाल इस पर शेगा का धाल दोनों के सिसमें धनात्मक है तो ये भी बन सकता है ये भी बन सकता है परन्तु हमें ऐसा वक्र बनाना है जिसमें समय बढ़ने पर वक्र का धाल बढ़ता हो बढ़ाओ जी इधर U, इधर P, अगर मैं ये ग्राफ बनाऊं, तो यहाँ पे वक्र का ढाल ज़्यादा है, यहाँ पे वक्र का ढाल कम है, याणि कि समय बढ़ने पर, समय बढ़ने पर वक्र का ढाल ढाल घट रहा है, जबकि समय बढ़ने पर वक्र का ढाल बढ़ना चाहिए, मतलब यह वाला ग्राफ गलत है, तो क्या? तो कौन सा बनेगा? ये वाला graph इधर U, इधर T, यहाँ पे ढाल इगी चीज़ पर शेखा, इसके लिए कौन कम है, यहाँ पे इगी चीज़ पर शेखा, ये वाला कौन ज़्यादा है, यानि कि समय बढ़ने पर वक्र का ढाल बढ़ रहा है, यानि कि graph क्या सबनेगा, ऐसे बनेगा, बुली बात क् यह बहुत इंपॉर्टन बात है, हाला कि एक बार पढ़ने के बाद हम यह याद रख सकते हैं, कि काइनिटी गनेजी का graph ऐसा बनेगा, और पुटिशनेजी का graph कैसा बनेगा, यह हम याद रख सकते हैं, पर यह आया कैसे, यह भी तो समझ में आना जरूरी है, और यह सुनो चलो जी, तो अब फाइनली अपन, इस्तिज उर्जा और समय का graph बनाएंगे, t equals 0 तो omega t b 0, omega t 0 तो sin 0 के value 0, तो इस्तिज उर्जा भी 0, समय बढ़ेगा तो omega t बढ़ेगा, omega t बढ़ेगा, तो sin omega t भी बढ़ेगा, तो इस्तिज उर्जा भी बढ़ेगी, यह t equals to t by 4 पे, t equals to t by 4 लेखो, t by 4 पे, omega t की value, pi by 2, pi by 2 मतलब 90, sin 90 की value, 1, 1 का square, 1 इस्तिज उर्जा अधिक तम, कितनी half k square, right, अब, t equals to t by 2 पर, t की value t by 2, तो omega t की value, pi, pi मतलब 100C, sin pi की value, sin 100C की value, 0, तो इस्तिज उर्जा घटकर, फिर से क्या आ गई, 0, t equals to 3t by 4 पे, t की value 3t by 4, omega t की value 3 pi by 2, 3 pi by 2 मतलब 270, sin 270 की value, minus 1, और यहां पे क्या हो रहा है, square, square, तो minus 1 square plus, तो इस्तिज उर्जा वापसे क्या हो जाएगी, maximum, और t equals to, capital T पे, t equals to capital T पे, omega t की value, pi, 2 pi, 2 pi मतलब 360, sin 360 बराबर sin 0, sin 0 का मान 0, तो इस पुरी की value क्या हो गई, 0, तो इस्तिज उर्जा भी क्या हो जाएगी, घटकर 0, हाँ, यह ना, यह बाद सबको clear है, यह गत्य जुर्जा, यह इस्तिज उर्जा, इधर समय, इधर समय, t by 4, t by 2, 3 t by 4 और t, गत्य जुर्जा अधिक्तम से 0, फिर वापस अधिक्तम, और फिर 0 और फिर अधिक्तम, ऐसा ही ग्राफ बना था, इस्तिज उर्जा, पहले 0, फिर अधिक्तम, फिर 0, फिर 0, फिर अधिक्तम, फिर 0, यह अधिक्तम, हाँ यह ना, गोलिए, अधिक्तम, गत्य जुर्जा किती थी, काइनेटिक एनरजी, मैक्सिमम, एकोस्तुता, हाफ, के, A स्क्वार, इस्तिज जुर्जा, पोटिंशल एनरजी, मैक्सिमम, कितना था, हाफ, के, A स्क्वार, बोलिए बात क्लियर हैं सबको, येस, ओके,